हेलो बच्चों, इंडिया के अंदर दो तरह की ट्रिपल आईटीज़ हैं। एक हमारी सरकारी वाली ट्रिपल आईटीज़, सरकारी वाले जो ट्रिपल आईटीज़ हैं उनका एग्जाम वही है जो एनआईटीज़ के लिए, that is of course JEE Main. उनके लिए काउंसलिंग का पोर्टल भी वही है, काउंसलिंग का माध्यम भी वही है जो एनआईटीज़ के लिए है, that is of course the JoSAA, J O S double A. ये सारे के सारे जो सरकारी ट्रिपल आईटीज़ हैं इनके अंदर एडमिशंस, चाहे फीस, चाहे बड़ा एलिजिबिलिटी, सब कुछ वैसा का वैसा है जैसे किसी एनआईटी के लिए होता है। लेकिन कुछ प्राइवेट ट्रिपल आईटीज़ भी हैं, those are International Institute of Information Technology, जिसमें से दो बड़ा प्राइमरली है, these are of course Hyderabad and Bangalore. आज हम डिस्कस करेंगे ट्रिपल IIIT Hyderabad के बारे में। जो भी बच्चे जेईई मेन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एडवांस की प्रिपरेशन कर रखे हैं, उन लोगों ने पक्की बात है कि ट्रिपल IIIT Hyderabad की मैं सारी की सारी बातें सुन रखी होंगी। ट्रिपल IIIT Hyderabad में एडमिशन के लिए दो तीन रास्ते हैं, दो तीन प्रीडोमिनेंट रास्ते हैं, उनको मैं एक करके हल्का फुल्का डिस्कस करेंगे। Triple IT Hyderabad is one of the most finest private institute. और हाँ, मैं पहले बोल दूं कि ट्रिपल IIIT Hyderabad सरकारी नहीं है, प्राइवेट इंस्टीट्यूट है, ऑटोनोमस यूनिवर्सिटी है ऐसा कह सकते हैं, but private not for profit kind of autonomous university कह सकते हैं इसको, ठीक है। और ऑफ कोर्स है ना, अगर प्राइवेट इंस्टीट्यूट है इसके अंदर किसी तरह का कोई रिजर्वेशन भी नहीं है, मतलब कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन नहीं है। गर्ल्स के लिए तो वो सीट कुछ अलग अलग तरीके से रिजर्व करने की कोशिश करते हैं। ट्रिपल IIIT Hyderabad को अगर देखा जाए तो ऐसा कह सकते हो कि उसमें प्राइमरली दो ही ब्रांचेस हैं, computer science, electronics and electricals. ये आपको of course most sought after branches भी रहती है और इन सारे के सारे ब्रांचेस को ऐसा मान के चल सकते हो कि काफ़ी रिसर्च बेस्ड चीज़ें ये लोग पढ़ाते हैं और इसके कारण इनके जो बच्चे होते हैं वो काफ़ी अच्छे से प्लेस होते हैं और जो भी इंडस्ट्री की डिमांड्स होती हैं उसको काफ़ी अच्छे तरीके से ये कॉलेज कैटर करता है। इसीलिए ट्रिपल IIIT Hyderabad में एडमिशन की मारामारी भी है और ट्रिपल IIIT Hyderabad से जो बच्चे ग्रेजुएट होते हैं या फिर पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, बीटेक प्लस एमएससी होते हैं, उन सारे के सारे बच्चों के लिए कंपनीज के अंदर भी मारामारी भी होती है, इस कारण से अच्छा खासा इनके प्लेसमेंट भी जाते हैं। ट्रिपल IIT Hyderabad की एक बात मैं और बता दूं कि जो भी इंडस्ट्री के अंदर चेंजेस आते हैं, जो भी इंडस्ट्री के अंदर जो भी टेक वगैरह में जो चेंजेस आते हैं, उनको सबसे पहले या फिर ऐसा कहें कि आईआईटीज के समकक्ष जो इंस्टीट्यूट चेंजेस को अपने करिकुलम में चेंज करते हैं वो ट्रिपल IIT Hyderabad है। तो ऐसा मान के चल सकते हो काफ़ी शॉर्ट आफ्टर ये कॉलेज है और इसके अंदर एडमिशन के बड़ा दो तीन रास्ते हमारे काम के, तो बड़ा ऐसा मान के चल सकते हो कि दो रास्ते हैं, एक जेईई मेन का रास्ता और एक UGEE का रास्ता। एक एक करके हर एक चीज़ को हम डिस्कस भी करने की कोशिश करते हैं। The UG mode is for the admission to dual degree program. Dual degree program में बेटा दो चीज़ें हैं, बीटेक भी मिलता है plus master of science by research भी मिलता है। और master of science by research के लिए आपको एक थेसिस वगैरह वहाँ पर सबमिट करानी होती है आपको इन चार पाँच साल के अंदर, ठीक है। आ, ये जो प्रोग्राम है बेटा बीटेक प्लस एमएससी, ये बहुत ही रिसर्च ओरिएंटेड जॉब्स और हायर स्टडीज़ के हिसाब से इसको बना रखा होता है। जैसे मैंने कहा कि अगर बहुत ही अगर रिसर्च बेस्ड अगर पढ़ाई करनी हो तो triple IT Hyderabad is even better than some IITs, ठीक है।
थोड़ा बहुत मैं इस बात को क्लियर कर दूं कि IIIT Hyderabad का करिकुलम ऑफ कोर्स IITs के मुकाबले भी थोड़ा सा टफर साइड का रहता है। तो IITs के अंदर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ थोड़ी ज़्यादा होती हैं और IIIT Hyderabad थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि पढ़ाई लिखाई की तरफ ज़्यादा ओरिएंटेड रहता है, क्योंकि थोड़ा सा इनका जो अकेडमिक है वो थोड़ा सा टफ तो है ही, ठीक है। एग्जाम की अगर बड़ा बात, सॉरी एलिजिबिलिटी की अगर बात करें तो क्लास ट्वेल्थ के अंदर बड़ा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स आपके पास होनी चाहिए और इसके अंदर क्लास ट्वेल्थ में पीसीएम के अंदर सिक्सटी परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट is बेटा मोस्टली जो कोर्सेज हैं वो कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स के ही हैं। जैसे बेटा electronics and communication engineering, computer science and engineering, computer science ऐसे बेटा आपके पास है। साथ में एमएस की जो डिग्री है, जैसे कंप्यूटर साइंस यहाँ बेटा तीन चार जगह लिख रखा है, तो एमएससी इन अलग अलग फील्ड है। जैसे कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक में अलग आपको एमएससी मिलेगी, कंप्यूटेशनल नेचुरल साइंस में अलग मिलेगी, कंप्यूटिंग एंड ह्यूमन साइंस में और कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में अलग से बेटा एमएससी मिलेगी। तो एक तरह से बीटेक तो लगभग लगभग सेम ही हो गया, लेकिन आपकी एमएससी है वो थोड़ी सी इसके अंदर डिफरेंट हो गई। तो डुअल डिग्री का मतलब क्या हो गया कि बीटेक इसमें हो जाएगा और एमएससी इसमें हो जाएगी, ठीक है। तो ये मेन आपका बीटेक और बेटा ये आपके साथ उसकी एमएससी हो जाएगी, तो इसलिए उसका नाम डुअल पड़ गया, ठीक है। नेक्स्ट is exam की बेटा अगर हम बात करें तो UGEE का जो एग्जाम है वो एग्जाम देना पड़ता है यहाँ पर एडमिशन के लिए। उसके दो पार्ट्स हैं, S U P R that is subject proficiency test, ये लगभग लगभग साठ मिनट का होता है, और R E A P that is research aptitude test for one twenty minutes. कुल मिलाकर तीन घंटे के आसपास का एग्जाम होता है UGEE का। इसके दो हिस्से हैं, एस यू पी आर और रीप। जो एस यू पी आर है चाहे रीप है, दोनों के अंदर ही नेगेटिव मार्किंग है और ऐसा मान के चल सकते हो कि जितने का सवाल होगा उसका वन फोर्थ उसकी नेगेटिव मार्किंग होगी। एस यू पी आर जो है इसके मार्क्स फाइनल रैंक के अंदर काउंट नहीं करते, ये सिर्फ और सिर्फ ऐसे है कि एस यू पी आर में आपको सिर्फ और सिर्फ कट ऑफ क्लियर करनी होती है। अगर आपने कट ऑफ क्लियर कर दी तो फिर आपके जो रीप का जो स्कोर है वो कंसिडर किया जाएगा। तो ऐसा मान के चल सकते हो कि जो एस यू पी आर है वो तो सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से स्क्रीनिंग है कि इतना मिनिमम स्कोर है वो ले आओ, बस हो गया। उसके बाद जो जो लोग उस कट ऑफ को क्लियर कर लेंगे उनका रीप वाला जो पेपर है उसके मार्क्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट कर देंगे और रैंक वन टू थ्री फोर ऐसे निकाल देंगे। तो फाइनल जो रैंक निकलती है उसके अंदर एस यू पी आर के नंबर काउंट नहीं होते, उसमें सिर्फ और सिर्फ रीप के नंबर ही काउंट होते हैं। लेकिन इस बात को ध्यान रखें कि एस यू पी आर में अगर एक थ्रेशोल्ड नंबर आने कंपलसरी है तभी आप जो रीप का जो एग्जाम है उसके नंबर आपके काउंट किए जाएंगे, ठीक है। तो दोनों में ही अच्छा करना इंपॉर्टेंट है। तीन घंटे का एग्जाम है ये, एक घंटे का ये, बेटा दो घंटे का ये, ठीक है। जैसे मैंने कहा 25% बेटा नेगेटिव मार्किंग दोनों के अंदर आपकी रहेगी। डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो फोर्थ ऑफ मई 2024 को है, 9 से 12 के बीच में, जैसे 9 से 10 के बीच में आपका एस यू पी आर का एग्जाम होगा और 10 से बड़ा 11 आपका रीप का एग्जाम होगा। अलग अलग नहीं होगा, एक साथ ही हो जाएगा, ठीक। बस एक घंटे पहले वो खुलेगा, फिर बड़ा दो घंटे वो खुल जाएगा, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर बात करें तो जो हमारा एस यू पी आर है उसमें 50 सवाल होंगे, एक घंटे में करने हैं, हर सवाल एक नंबर का और बड़ा 50 नंबर का आपका पेपर होगा। नेगेटिव मार्किंग बड़ा माइनस वन बाई फोर है। जो रीप का एग्जाम है उसमें 50 सवाल होंगे, अगेन दो घंटे में पेपर करना है, हर सवाल दो नंबर का होगा और माइनस हाफ।
हर सवाल में अगर आप गलत करते हो तो होगा। कुल मिला के बेटा ये पचास नंबर का है, ये सौ नंबर का है। टोटल मार्क्स वैसे आप सौ ही मान के चलें, मैंने वैसे डेढ़ सौ लिख रखे हैं, लेकिन टोटल मार्क्स आप सौ ही मान के चलें। आपकी जो रैंक निकलेगी ना वो सिर्फ और सिर्फ रीप वाले से ही निकलेगी, ठीक। एस यू पी आर तो सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से स्क्रूटनी के लिए, ठीक है। आगे चलो बच्चों, नेक्स्ट is जो बच्चे बेटा इस एग्जाम को क्लियर करेंगे उनके ऑनलाइन इंटरव्यूज होंगे। ऑनलाइन इंटरव्यूज की जो डेट है वो इलेवेंथ से थर्टीन ऑफ जून के बीच में है, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट is हाँ, बेटा किसी प्रकार का बेटा कोई एस सी एस टी बेटा इसमें कोई रिजर्वेशन नहीं है। हालांकि गर्ल्स के लिए उन्होंने सीट अलग से दे रखी है, लेकिन वो यू जी डबल ई के एग्जाम से नहीं दे रखी है, वो जेई मेन के एग्जाम से दे रखी है। Let me repeat the statement, U G double E का जो एग्जाम है उससे जो बच्चे ले रहे हैं उनके अंदर S C S T O B C female किसी प्रकार का कोई रिजर्वेशन नहीं है। लेकिन IIIT Hyderabad के अंदर जेई मेन के थ्रू भी एडमिशन होते हैं, तो जो जेई मेन के थ्रू एडमिशन होते हैं उसमें भी again S C S T O B C का कोई रिजर्वेशन नहीं है, लेकिन गर्ल्स के लिए उन्होंने कुछ ना कुछ सीट उसके अंदर फिक्स कर रखी है। तो यू जी डबल ई के थ्रू गर्ल्स के लिए रिजर्वेशन नहीं है, लेकिन जेई मेन के थ्रू जो एडमिशन होंगे उसमें गर्ल्स के लिए रिजर्वेशन है। कितनी सीट्स हैं I will discuss, ठीक। नेक्स्ट is बेटा एप्लीकेशन फीस की अगर बात करें तो बॉयज़ के लिए बेटा ढाई हज़ार की फीस है और गर्ल्स के लिए बेटा बारह हज़ार पाँच सौ की एप्लीकेशन फीस है। पढ़ने की अगर बात करें तो रफली ऐसा मान के चल सकते हो कि ट्यूशन फीस जो होगी बेटा वो चार लाख रुपए पर साल के आसपास होगी, और महीने के अंदर मेस का और बेटा जो आपका हॉस्टल चार्ज है वो लगभग लगभग साढ़े सात हज़ार के आसपास, आठ हज़ार के आसपास का खर्चा रहेगा। तो रफली आप ऐसा मान के चल सकते हो कि एक साल का लगभग लगभग फाइव लाख रुपीज़ के आसपास का खर्चा है IIIT Hyderabad के अंदर अगर पढ़ाई करनी है तो। मैंने पहले बोल दिया बेटा कि ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट है। ट्रिपल आई बाकी जो अपने जो सरकारी ट्रिपल आई टीज़ हैं उनमें तो लगभग लगभग बच्चा फ्री में पढ़ता है, ठीक है। वहाँ पर इतनी सारी स्कॉलरशिप्स वगैरह होती हैं कि जो फीस जमा कराता है उसमें से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट फीस के आसपास तो उनकी रिफंड हो ही जाती है, चाहे वो एन आई टीज़ हों, ट्रिपल आई टीज़ हों बेटा, चाहे आई टीज़ हों, I I T, N I T, triple I T, सबके अंदर लगभग लगभग ऐसा ही है। काफ़ी रिजर्वेशन सॉरी बेटा काफ़ी स्कॉलरशिप रहती है, तो वहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आती। लेकिन यहाँ तो मान के चलें कि एक साल के पाँच लाख के आसपास का हिसाब आपको लेकर चलना पड़ेगा। चार साल है सिर्फ बीटेक वाला है तो बड़ा बीस लाख, और अगर पाँच साल है तो आप पच्चीस से तीस लाख के आसपास मान के चलें, ठीक है। ऑल्दो मैं कहूँगा कि अगर एडमिशन मिलता है तो लेना चाहिए, ठीक है। IIIT Hyderabad के बड़ा जो फॉर्म फिलिंग है वो सिक्स्थ ऑफ फेब से स्टार्ट हो गया। IIIT Hyderabad admissions बेटा इस वेबसाइट पर जा सकते हो और फर्स्ट ऑफ अप्रैल तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। तो जो बच्चे बेटा यू जी डबल ई का एग्जाम देना चाहें वो ये वाला फॉर्म फिल कर दें। जेई मेन के थ्रू जो एडमिशन्स होंगे उसकी फॉर्म फिलिंग बाद में स्टार्ट होगी। जब वो स्टार्ट होगी तो बेटा आपके जो ग्रुप्स हैं उनके ऊपर मैसेज करवा देंगे कि बेटा उसकी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गई है, जिन बच्चों की अच्छी रैंक आई है वो जेई मेन के थ्रू एडमिशन्स के लिए अप्लाई कर दें। ये सिर्फ जो यू जी डबल ई का एग्जाम IIIT Hyderabad खुद लेता है ना उसकी बड़ा फॉर्म फिलिंग है। ये फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2024 तक इसका फॉर्म ओपन है, आप इसको भर सकते हो। जेई मेन के थ्रू जो एडमिशन्स होंगे उसके बाद में आएगी, जैसे आएगी आपके ग्रुप के अंदर मैसेज करा देंगे कि बेटा इसकी स्टार्ट हो गई है, आप लोग इसको भर दें, ठीक है।
अब इसमें मैं थोड़े बहुत चीज़ें और डिस्कस करना चाह रहा हूँ। IIIT Hyderabad में एडमिशन के लिए कुछ अलग अलग रास्ते हैं। एक बड़ा आपका जेईई मेन का रास्ता है। ये बड़ा जेईई मेन का जो रास्ता है ये सिर्फ और सिर्फ बीटेक वाले डिग्रीज के लिए, बीटेक प्लस एमएससी के लिए नहीं है। That is also good, equally good, ठीक है। और इसकी फॉर्म फिलिंग बाद में स्टार्ट होगी। और जेईई मेन के अंदर जो ऊपर के तीन चार हज़ार रैंक वाले जो बच्चे हैं उनको IIIT Hyderabad के अंदर एडमिशन इस रास्ते से मिल सकते हैं, ठीक है। उनको अलग से एग्जाम नहीं देना उन बच्चों को, लेकिन एक फॉर्म भरना पड़ेगा। फॉर्म अगर आप फिल नहीं करोगे तो बेटा फिर आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। इसका फॉर्म बाद में आएगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, जेईई मेन के थ्रू IIIT Hyderabad में अगर एडमिशन चाहिए तो जेईई मेन का स्कोर ही काम आ जाएगा, लेकिन फॉर्म अलग से फिल करना पड़ेगा। वो फॉर्म बाद में आएगा, जब आएगा तो आपके ग्रुप में हम इन्फॉर्मेशन पहुंचा देंगे कि बेटा जेईई मेन वाला, जेईई मेन के थ्रू IIIT Hyderabad में जो एंट्री का जो फॉर्म है वो आ गया, वो फॉर्म भर दें, बस फॉर्म भरना है, उसके बाद आपको बता देंगे कि आपका एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट is बेटा एक स्पेशल चैनल ऑफ एडमिशन है, ठीक है, ये भी ओपन हो चुका है। इसकी फॉर्म फिलिंग की डेट भी वही है, लास्ट डेट भी बेटा फर्स्ट ऑफ अप्रैल ही है। ये है प्रीडोमिनेंटली आप ऐसा मान, मान सकते हो कि जो बच्चे नवोदय के अंदर पढ़े हैं, नवोदय जो स्कूल है उसमें पढ़े हैं क्लास छः से लेके बारह के बीच में, प्लस सीबीएसई का एक उड़ान प्रोग्राम होता है गर्ल्स के लिए, इलेवन ट्वेल्थ में जो गर्ल्स पढ़ रही हैं उनके लिए। तो जो बच्चे छठी से लेके बारहवीं क्लास तक नवोदय के अंदर पढ़े हैं, प्लस जो गर्ल्स सीबीएसई बोर्ड में हैं और उड़ान प्रोग्राम के अंदर हैं, उड़ान प्रोग्राम बेटा एक ऐसा प्रोग्राम है जो अच्छी बड़ा जो पढ़ाई के अंदर जो गर्ल्स अच्छी होती हैं उनको वो प्रोग्राम में वो इंक्लूड करते हैं। तो ये जो दो कंडीशंस में से किसी भी एक कंडीशन को फुलफिल करने वाला जो बच्चा है वो इस स्पेशल चैनल ऑफ एडमिशन के थ्रू एडमिशन ले सकता है। इसमें सिर्फ एक घंटे का एग्जाम ही होगा। एग्जाम की डेट अगेन वही है जो अपनी एस यू पी आर की और रीप की थी, सिर्फ एक घंटे का एग्जाम होगा, शायद नौ से दस के आसपास बड़ा एग्जाम होगा, सिर्फ एक घंटे का, ठीक है। जो बाहर के स्टूडेंट्स हैं, बड़ा मतलब इंडिया के बाहर के जो स्टूडेंट्स हैं उनका डायरेक्ट एडमिशन का भी एक उनका तरीका होता है। ये यू जी डबल ई बेटा इसकी फॉर्म मैं बता चुका हूँ, ओपन हो चुके हैं। और और भी इनके तरीके हैं बड़ा लेटरल एंट्री, लेटरल एंट्री उन बच्चों के लिए जो किसी और कॉलेज के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं और अपने फोर्थ सेमेस्टर के अंदर हैं, तो ये हमारे इतना काम का नहीं है। जो ओलंपियाड के फाइनल स्टेज के जो विनर्स होते हैं उनके लिए भी एक एडमिशन का रास्ता है, ठीक है, और वो भी एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन उनका इंटरव्यू होगा। तो ये कुछ और रास्ते भी इनके हैं। बोर्ड में जो अच्छे परसेंटल परसेंटेज जो बच्चे लेके आए उनके डायरेक्ट एडमिशन का रास्ता भी है, सिर्फ और सिर्फ एक इंटरव्यू होता है, इसके फॉर्म बाद में आएंगे। प्रीडोमिनेंटली बेटा आपके काम के सिर्फ और सिर्फ कौन सा है, जेई वाला तरीका, एस पी ई सी वाला तरीका और यू जी डबल ई वाला तरीका, ये दोनों प्रीडोमिनेंट है। ये सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, नवोदय वाले बच्चों के लिए, और जो उड़ान प्रोग्राम के अंदर जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में जो गर्ल्स रजिस्टर्ड है उनके लिए, उनके लिए एस पी सी प्रोग्राम है। सिर्फ जेईई मेन का एग्जाम देना चाहते हैं उस बच्चे के लिए ये है। जेईई मेन के अलावा यू जी डबल ई का एग्जाम भी देना चाहते हो तो उनके लिए ऑफकोर्स ये दोनों ऑप्शन खुल जाएंगे, ठीक है। I hope confuse नहीं होंगे। नेक्स्ट is JEE main के थ्रू बेटा कितनी सीटें तो मैं बताता हूँ। कंप्यूटर साइंस में ये जेंडर न्यूट्रल बता रहा हूँ, कंप्यूटर साइंस में 75, इलेक्ट्रॉनिक्स में 52, टोटल मिला के 127 गर्ल्स के लिए जो रिजर्वेशन है बेटा वो है कंप्यूटर साइंस में 25 सीट और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के अंदर 18 सीट, कुल मिला के तैंतालीस सीट। ये बेटा आ, कौन से बच्चे के लिए? जेईई मेन वाले जो बच्चे हैं ना उनके लिए। सर आपने अभी तो कहा कि रिजर्वेशन नहीं है, बेटा मैंने कहा कि रिजर्वेशन नहीं है, कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन नहीं है, जेंडर बेस्ड रिजर्वेशन है। और जेंडर बेस्ड रिजर्वेशन भी सिर्फ और सिर्फ किस में है? जेईई मेन से जो एंट्री है उसके थ्रू है। यूजी डबल ई के अंदर किसी प्रकार का गर्ल बेस्ड मतलब जो जेंडर बेस्ड रिजर्वेशन है वो वहां पे नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट is UG double E के थ्रू अगर देखें तो बड़ा कंप्यूटर साइंस की जो सीट्स हैं बेटा वो 35 हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन बेटा 25 है, कंप्यूटर साइंस एंड बड़ा मतलब ये अलग अलग मास्टर, जैसे ये मास्टर्स एंड कंप्यूटर साइंस वाले में बड़ा मतलब ये भी कंप्यूटर साइंस, ये भी कंप्यूटर साइंस, ये भी कंप्यूटर साइंस, ये भी कंप्यूटर साइंस। अंतर क्या है कि बेटा इसमें जो एमएससी की डिग्री है ना वो डिफरेंट है। तो इसकी एमएससी की डिग्री, इसकी एमएससी की डिग्री, इसकी एमएससी की डिग्री, इसकी एमएससी की डिग्री, ये डिफरेंट है। बीटेक सबका सेम है। तो एक दो तीन चार, इन चारों का बीटेक सेम, अंतर किसका? सिर्फ और सिर्फ एमएससी का। तो आप ऐसा कह सकते हो कि 35 प्लस 15 प्लस 15 प्लस 15, ठीक है, ये मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से 80 सीट्स आ गई। ये 80 सीट्स कंप्यूटर साइंस की है, इसमें से बस फर्क किस बात का है, एमएससी का डिफरेंस है, बीटेक सबकी सेम है। 25 सीट्स जो है बेटा आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स की है, ठीक है। ये बेटा कौन से वाले रास्ते के थ्रू है? यूजी डबल ई के थ्रू है। तो ये सारे डुअल डिग्री वाले हो गए। और अगर आपने नोटिस किया हो तो बेटा जो जेईई मेन के थ्रू आए थे वो सारे सारे बीटेक वाले हैं, उसमें डुअल डिग्री नहीं है, ठीक है। तो दोनों डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं, सेम प्रोग्राम नहीं है। जेईई मेन के अंदर कितनी रैंक तक बेटा आपको IIIT Hyderabad मिल सकता है, तो उसमें 2021 में 998 रैंक तक मिला, 2022 में 2017 रैंक तक मिला और 2023 में सोलह सौ वन सिक्स एट सेवन सत्तासी, हाँ सोलह सौ सत्तासी रैंक तक कंप्यूटर साइंस मिला है जेईई मेन में रैंक के लिए। जो बड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन वाले जो बच्चे हैं उनमें अगर देखें तो लास्ट ईयर बड़ा चार हज़ार तीन सौ अट्ठानवे रैंक तक, 2022 में बड़ा दस हज़ार तीन सौ अठारह रैंक तक और 2021 के अंदर बड़ा तीन हज़ार बयालीस रैंक तक बच्चों को ये इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग मिली है, ठीक। तो ये बड़ा ध्यान रखें इस बात का कि अच्छी रैंक लानी पड़ती है जेईई मेन के अंदर। एस यू पी आर और रीप के अंदर बड़ा बहुत ही क्रिटिकल थिंकिंग वाले सवाल पूछते हैं, हालांकि वो बोलते हैं कि सिलेबस तो जेईई मेन वाला ही है, लेकिन सवालों के अंदर थोड़ा सा इनोवेशन तो रखते रखते हैं। तो किस तरह के पेपर है वो बड़ा एक बार अगर चेक करना चाहो तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो, वो सैंपल पेपर उसके अंदर हमने दे रखे हैं। वो सैंपल पेपर वही हैं जो यू जी डबल ई ने पहले से डाल रखे हैं। हालांकि हमने कुछ पेपर खुद बनाए हैं और हमारे जो कॉम्पिटिशन के जो बच्चे हैं उनको यू जी डबल ई का जब एग्जाम बच्चे देंगे तो उससे पहले हम दो पेपर उन बच्चों के कराएंगे। ये बाहर वाले बच्चों के लिए ओपन नहीं कर रहे क्योंकि एग्जाम ही दो ही है, मतलब पेपर ही हमारे पास हमने दो ही बनवा पाए, तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ जो कंपटीशन वाले जो बच्चे हैं वो एक्चुअली यू जी डबल ई का एग्जाम देंगे तो उससे पहले हम उन बच्चों का दो पेपर करा लेंगे, हमारे जितने कॉम्पिटिशन वाले बच्चे हैं उनका करा लेंगे। बाहर के लिए तो हमने ओपन नहीं किया है, ठीक है। नेक्स्ट is बेटा प्लेसमेंट्स की अगर बात करें तो ठीक है, वैसे आपको मेरे से ज़्यादा पता है कि ठीक है IIIT Hyderabad के काफ़ी अच्छे प्लेसमेंट्स रहे हैं। लगभग लगभग ऐसा मान के चल सकते हो कि नियरली हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट ही मान के चल सकते हो। लास्ट सॉरी लास्ट ईयर की अगर बात करें तो एवरेज सैलरी बेटा ट्वेंटी थ्री लाख गई है, उससे पहले बत्तीस लाख गई है, उससे पहले बेटा तीस लाख गई है, उससे पहले पच्चीस और उससे पहले इक्कीस। ये जो बत्तीस और तीस गई है ये बेटा ऑफकोर्स है ना दो हज़ार इक्कीस बाईस वाले जो सेशंस थे ना 2020 से लेकर 2022, उस टाइम ऑफ कोर्स एक बहुत बड़ा बूम तो था ही, है ना, टेक का, तो उस टाइम पर प्लेसमेंट थोड़े से वैसे भी ज़्यादा हुए थे। बट आप रफली मान के चल सकते हो कि ये जो डेटा है ना बड़ा तेईस चौबीस पच्चीस लाख के आसपास का, ये काफ़ी मतलब मैनेजेबल, मतलब ये काफ़ी मतलब मानने लायक डेटा है, ठीक है। अब तीस लाख पैंतीस लाख तो एवरेज उस साल चला गया था जिस साल थोड़ा सा टेक का बूम ज़्यादा है, फिर भी आप मान के चल सकते हो कि पच्चीस लाख के आसपास की एवरेज सैलरी तो IIIT Hyderabad की इन एनी केस रहेगी रहेगी, ठीक है। तो ये जो कंपनीज हैं बड़ा वो हैं जो यहाँ पर आती है, लगभग लगभग सारे के सारी कंपनीज वहाँ पर आती हैं, ठीक है। जैसे सारी IITs में आती हैं, लगभग लगभग IIIT Hyderabad सारे सारी कंपनीज भी आती हैं। तो ये बात थी बेटा IIIT Hyderabad की। एंड अगेन सारे के सारे बच्चे जेईई मेन में जिन बच्चों की रैंक ऊपर की पाँच हज़ार में आए, वो बच्चे यूजी डबल सॉरी वो बच्चे जेईई मेन के थ्रू IIIT Hyderabad में जाने का जो रास्ता है उसका फॉर्म ज़रूर भरें। हम ग्रुप्स में आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंचा देंगे, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, लेकिन जिन बच्चों को लगता हो कि इससे मेरा जेईई मेन अच्छा नहीं गया, लेकिन शायद मैं यूजी डबल के एग्जाम में अच्छा कर लूँ, वो यूजी डबल का फॉर्म भर लेना। फर्स्ट ऑफ अप्रैल तक उसका लास्ट डेट है, ठीक है। और जो स्पेशल चैनल था ना एस पी ई सी वाला, उसमें फॉर्म कौन कौन भरेंगे? गर्ल्स भरेंगी जो क्लास ट्वेल्थ के अंदर बेटा कौन सी उड़ान स्कीम सीबीएसई वाले से थी, या फिर जो लड़के या जो बच्चे छठे क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक नवोदय के अंदर पढ़े, वो बच्चे वो स्पेशल चैनल वाले तरीके से फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है बेटा, फॉर्म अगर भरोगे तो अच्छा है। यूजी डबल ई के एग्जाम में जब बच्चा एक्चुअल में एग्जाम देने जाएगा तो हम कोशिश करेंगे कि सारे के सारे बच्चे एटलीस्ट दो पेपर तो देख के जाएं, रीप का और एस यू पी आर का, ऐसे पूरा का पूरा तीन घंटे के दो पेपर हम बनवा लेंगे, हमने बनवा भी रखे हैं और हम आपका एक अच्छा सा पेपर ले लेंगे। तो जैसे आप यूजी डबल ई का एग्जाम दोगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ इस तरह का पेपर हम पहले से दे के आया हूँ, and you will feel comfortable, ठीक है। और ठीक है, इसके लिए बेटा पढ़ाई अलग से कुछ खास करने की ऐसी आवश्यकता नहीं है। जो भी कॉम्पिटिशन के बच्चे बस ध्यान रखें कि यूजी डबल ई वाले दोनों पेपर देने हैं। जब एक्चुअल पेपर होगा उससे दो वीक पहले हमें पेपर कभी ना कभी ले ही लेंगे। बाकी आपकी जो पढ़ाई चल रही है वैसे करते रहें, जेईई मेन में स्कोर अच्छा आ जाए तो फॉर्म भर ज़रूर देना, ठीक है। चलिए मेरी तरफ से इतना ही था। और फिर भी कोई शंका हो, कोई बात हो बेटा, मैं मैं से मिस हो गई हो तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। पढ़ाई करते रहेगा। All the best, very bye bye.